हेलो फ्रेंड तो ये देखिए मैंने आधा कटोरी बिलिस्ता ले लिया, यानी तला हुआ प्याज है। यह है बिलिस्ता और इसके बगल में देखिए मैंने उबाल के रखा है, चार मैंने बड़ी वाली लिया है साइज़ का। मैंने चार सोया चाप को पाँच मिनट गर्म पानी में उबाल कर रख लिया, उसे बगल में रख दी। अब इसे क्या करेंगे, हम अच्छे से पीस लेंगे। तो इसे मैं बगल में रख देती हूँ। इसके बाद में देखिए सोया चाप को उबालने के बाद छोटे छोटे पीस में कट कर लिया, ऐसे आपको कट करना है। एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे, मैंने थोड़ा तेल डाला, यहाँ डाल दिया मैंने सोया चाप को कट करके। आपको जितना साइज़ चाहिए उतना ही आप काटिएगा। तो देखिए मैं इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे मैं अच्छे से इसे रोस्ट करूँगी और इसमें थोड़ा सा हम डाल देंगे मतलब चाट मसाला और काला नमक। इससे क्या होता है ना, इस सोया चाप में फ्लेवर आ जाएगा। तो आप यहाँ ये डाल सकते हैं। अगर आपको डालना है तो ये नहीं भी डालेंगे तो थोड़ा गर्म मसाला डाल दीजिए, क्योंकि ये सादा रहता है तो इसमें थोड़ा सा मतलब फ्लेवर चाहिए, ऐसे आप रोस्ट नहीं करेंगे। और ज़्यादा नहीं, मुझसे दो से तीन मिनट बस रोस्ट करेंगे, हल्का सा सेलो फ्राई मतलब फ्राई में सेलो फ्राई करेंगे, थोड़ा सा तेल डाल के, डीप फ्राई नहीं, पर चीवी हो जाता है। इसलिए मैं इसे अच्छे से रोस्ट करके फिर इसे निकाल लूँगी। तो मैं बता रही थी बिलिस्ता, अगर आपके पास बिलिस्ता नहीं है तो आप प्याज को क्या कर लीजिए, काट के और गोल्डन कलर होने तक तल लीजिए, ज़्यादा जलाइएगा मत, तल के उसे पेस्ट बना के ले लीजिए। बस मुझे कुछ नहीं करना, यहाँ प्याज मतलब कच्चा नहीं जाएगा, तला हुआ प्याज को पेस्ट बना के लेंगे। मैंने आधा कटोरी तला हुआ प्याज लिया है। तो देखिए मैं अच्छे से इसे रोस्ट कर फिर इसे निकाली हूँ। अगर आपको कच्चा प्याज लेना है तो आप दो मीडियम साइज़ के प्याज को काट के तल के फिर लेंगे। तो देखिए मैंने तेल ले लिया है, मैंने निकाल लिया सोया चाप अपना अलग। तेल में थोड़ा सा मैंने जीरा डाल दिया। यहाँ मैंने डाला है डायरेक्ट अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने डेढ़ टी एस पी मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और ये इसमें खड़े मसाले नहीं जाते, बस ऐसे ही जाएँगे। पर ये जो सोया चाप बनेगा मतलब सोया कलेजी है, मतलब एकदम अलग होगा। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। इसे दो तीन मिनट रोस्ट करेंगे ऐसे ही, पर याद रहे हमेशा मैं जब तक सब्जी में पानी नहीं डालूँगी तब तक लो फ्लेम रखूँगी मैं, नहीं तो बहुत जल्दी जल जाती है मसाले, इसलिए मैं इतने में रखूँगी। इसके बाद एक दो मिनट हो गया, मैंने रोस्ट कर लिया। यहाँ ड्राई मसाले डालेंगे। मैंने डाला है लाल chilli, red chilli powder sorry, मैंने डाला धनिया पाउडर, मैंने डाला हल्दी, थोड़ी सी जीरा पाउडर, इतना चीज़ मैंने डाला है। और ये ठीक इसी के ऊपर मैं गर्म पानी डालूँगी। गर्म पानी डालिए हमेशा, जैसे मैं बताती हूँ, जितना मेरे आप देखेंगे सब्जी दाल उसमें गर्म पानी में ऊपर से रखती हूँ, हमेशा रेडी रहता है मेरे पहले से। इसे क्या करेंगे, लो फ्लेम पे ही जब तक मैं पानी नहीं डालूँगी तब तक मेरी फ्लेम लो रहेगी और धीरे धीरे मसाले पकेगी, इतनी अच्छी से धीरे धीरे पकेगी क्या बताने को। बीच बीच में जलने लगे गर्म पानी डाले, कुछ मत डाले, बस गर्म पानी डालते रहिए और धीरे धीरे रोस्ट करें। तब तक मैं प्याज का पेस्ट बना लें। यहाँ जाएगा मटन मसाला। मटन मसाला आप ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने यहाँ डाला है वन टी एस पी, कम से कम बड़ी वाली टी एस पी से मटन मसाला। इसके ऊपर भी डालेंगे हम गर्म पानी। ये मसाला अगर आपके पास हो तो डालिए, नहीं तो गर्म मसाला डालिए, पर इसकी एक अलग फ्लेवर आती है। इसीलिए सोया चाप को भी भले वेज है पर नॉनवेज का टेस्ट आता है इसमें। तो देखिए मैंने प्याज को पे अच्छे से पीस लिया और पीस के मैं इसमें ले लूँगी। मैं ग्रीन चिली पहले नहीं डाली थी, मैंने इसी में डाल दिया था दो ग्रीन चिली। आपको जितना डालना है डाल दीजिए, चाहे टुकड़ों में तोड़ कर डाल दीजिए, काट कर डाल दीजिए, पर मैं इसमें पीस ली हूँ और पीस के मैंने इसमें डाला है। मसाला दो मिनट रोस्ट हुआ, उसके बाद मैंने प्याज का पेस्ट, क्योंकि प्याज तला हुआ है इसलिए।
और ये सब्ज़ी है ही कलेजी मतलब कि सोया कलेजी है, सोया चाप कलेजी। तो देखिए मैं धीरे धीरे रोस्ट कर रही हूँ। जो प्याज में मिक्सर जार में मैंने पीसा था, उसमें भी गर्म पानी डालकर धो के मैं इसमें डाल दी और हल्के हल्के हाथों से बस इसे चलाइए और भूनते रहिए। तो मैंने बताया था आपको दो प्याज को अच्छे से फ्राई करके या तल लीजिए या फ्राई कर लीजिए ब्राउन कलर, फिर उसे पेस्ट करके लीजिए। उसकी पेस्ट एक अलग टेस्ट देती है, इसलिए मैं ब्राउन कलर कहीं कहीं बहुत डाला, डालती हूँ, इस्तेमाल करती हूँ, अच्छा लगता है उसका टेस्ट। यहाँ मैंने डाला आधा टी पे आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर बहुत अच्छा लगता है क्योंकि यहाँ जाएगा दही, यहाँ टमाटर नहीं जाएगा। मैंने आधी कटोरी दही ली है, मतलब कि मैं छोटी वाली कटोरी से आधी कटोरी, जितना आपको खटास चाहिए, पर मैं इसमें डालूँ इतना ही मुझे अच्छा लगा क्योंकि ड्राई सब्जी होगी, लिक्विड नहीं होगी, ग्रेवी नहीं होगी, ड्राई होगी। तो मैंने आधी कटोरी दही डाला, पर दही को अच्छे से फेंट लीजिए, फिर उसके बाद डालिए, नहीं तो हंकर डालिए। हंकर दो चम्मच डालेंगे तो चलेगा। अगर दही है तो उसे अच्छे से फेंटिए। और हमेशा मैं बताती हूँ, कभी भी दही डालने के बाद ही नमक डालिए, पहले मत डालिएगा। और दही डालते समय लगातार हाथ चलाइए, हाथ मत रोकना बस। और यहाँ भी फ्लेम लो रहेगा, नहीं तो तुरंत दही फटती है, बहुत जल्दी फटती है। नमक नहीं, गैस की फ्लेम हाई नहीं और हाथ नहीं रोकना है। यहाँ मैंने नमक डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये इसके आपको जितना टेस्ट है उतना डाल सकते हैं। रेड चिली भी आपके अनुसार जाता है, धनिया पाउडर भी जाता है। थोड़ा सा मैंने यहाँ डाला है चीनी। अब देखिए मसाला सब अलग अलग खाते हैं, बस मैं मस, कौन सा मसाला जाएगा ये मैंने बताया, कितना जाएगा ये भी बता दूँगी, पर सब अपने अंदाज से डाल ही लेते हैं। जैसे मेरे मसाला रोस्ट हुआ, मैंने यहाँ सोया चाप डाल दिया है। सोया चाप डालने के बाद इसे दो चार मिनट अच्छे से रोस्ट करेंगे। अगर मैं बताऊँ तो वन टेस्ट मैंने रेड चिली पाउडर डाला था, थोड़ी सी मैंने हल्दी, वन टी एस पी मैंने डाला था धनिया, हाफ़ टी एस पी जीरा पाउडर और वन टी पी एस पी मैंने मटन मसाला, गरम मसाला यहाँ नहीं डाली थी। रोस्ट करते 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 देखिए मेरा दस मिनट हो गया था, इतनी अच्छी बन गई क्या बताने के। यहाँ एक चीज़ मैं अलग डालूँगी, मेरे पास पुदीना का पाउडर रहता है, मैं हमेशा रखती हूँ वो डालती हूँ, इसकी फ्लेवर थोड़ी अलग जाती है इसलिए मैं ये डालती हूँ। इसके बाद कस्तूरी मेथी डालती हूँ। ये मतलब अगर आप पुदीने का पाउडर डालेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसकी, बहुत अच्छा लगता है। अगर कच्चा पुदीना हो तो आपके पास दो चार पत्ते डाल दीजिए, उसकी भी टेस्ट आती है। नहीं तो पुदीना का पाउडर आपको मिल जाएगा, कहीं भी ऑनलाइन भी मंगाएँगे तो पुदीना पाउडर आपको मिल जाएगा। तो देखिए इसे रोस्ट करते करते मेरे हो गए कम से कम दस मिनट। और ये कलेजी है, मतलब ये सोया कलेजी इसका नाम है। तो पूरी तेल छोड़ दिया, पक भी गई थी तो मैं इसे निकाल लेती हूँ, डीमोल्ड करके फिर आपको दिखाती हूँ। एक बार ये सब्जी आप जरूर ट्राई करिएगा, बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगती है। तो देखिए हमारी बन की सोया कलेजी रेडी हो गई। आप भी बनाइए और ट्राई करिए और हाँ कमेंट जरूर करिएगा आपको मेरी recipe कैसी लगती है। अगर कोई recipe का डिमांड है तो मैं ज़रूर आपको लाऊंगी, कमेंट करके डिमांड करिएगा। तो ये देखिए मेरी सब्जी फटाफट बन के रेडी हो गई। Please please friend subscribe, like और शेयर ज़रूर करिएगा, शेयर करना नहीं भूलिए।